सभी शिक्षक और शिक्षिका का एक बार फिर से स्वागत है। सभी को सुबह का नमस्कार। आप लोग के लिए बहुत बेहतरीन सेशन चलाया गया है। इस सेशन को जो प्रशिक्षु, जो अभ्यर्थी, जो शिक्षक और शिक्षिका डेली फॉलो कर रहे हैं, उनका 60 नंबर सिक्योर होगा, कम नहीं 60 नंबर सिक्योर होगा। और यह सेशन रेगुलर बेसिस पर सात बजे ही आती है सुबह सुबह। और इस सेशन में हम क्या क्या कराते हैं भाई? सबसे पहली बात है कि एक दिन जीके, जीके और जीके में क्या, जीके में क्या, एक दिन ज्योग्राफी और एक दिन हिस्ट्री और एक दिन कुछ दिन बाद, चार पाँच दिन बाद जैसे ही आपकी संख्या बढ़ेगी, आप लोग बढ़ाएंगे, शेयर करेंगे, तो हम पॉलिटी, यह तीनों पैरेलली लेके चलेंगे। एक दिन ज्योग्राफी, एक दिन हिस्ट्री और एक दिन पॉलिटी। और पंद्रह से बीस क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन का विधिवत एक्सप्लेनेशन होगा। याद रखिएगा, आज हम वैदिक सभ्यता के ऊपर पंद्रह क्वेश्चन लिए हैं और पंद्रह क्वेश्चन मत समझिएगा उसे, उस पंद्रह क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे और ध्यान से लिखेंगे तो सौ क्वेश्चन के बराबर होगा। इतनी गारंटी देते हैं। यह पहला टॉपिक, पहला पार्ट होगा वैदिक सभ्यता पर। एक पार्ट कल आएगा, मतलब कि कल ज्योग्राफी, इसके बाद नेक्स्ट डे। तो डेली फॉलो करिए, किसी दिन छुट्टी नहीं, किसी दिन नहीं। जब तक आपकी नौकरी नहीं लग जाती तब तक छुट्टी नहीं। यह 2022 और 23 का टारगेट है, आप लोग को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से करना है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पुरानी स्मृति कौन सी है? आप सभी को पता है सबसे पुरानी स्मृति कौन सी है? मनुस्मृति। क्या नाम है? मनुस्मृति, याद रखेंगे। अब इसके लिए एक्सप्लेनेशन क्या होगा, ध्यान से सुनेंगे। सबसे पुरानी स्मृति की बात करता है तो मनुस्मृति बताएंगे। स्मृतियों को धर्मशास्त्र भी कहा जाता है, याद रखेंगे। नारद स्मृति से गुप्त वंश के विषय में जानकारी मिलती है। नारद जो स्मृति है यहाँ पर, इससे किस वंश की जानकारी मिलती है? गुप्त वंश की जानकारी मिलती है। तो पूछा जा सकता है, बताएंगे। और कायस्थ का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो कायस्थ का सर्वप्रथम उल्लेख जो मिलता है यज्ञवाकल्य, मतलब यह वाला स्मृति, यज्ञवा यज्ञवाल्क यज्ञवालक्य स्मृति में किसका सबसे पहले उल्लेख मिलता है? कायस्थ का उल्लेख मिलता है, याद रखेंगे। एक जाति के रूप में कायस्थ का सर्वप्रथम उल्लेख ओसनम स्मृति में मिलता था, याद रखेंगे। मेधातिथि, भारुचि आदि टीकाकारों ने मनुस्मृति पर भाष्य लिखा था। किसने लिखा था भाष्य? मेधातिथि और भारुचि ने किस पर टीकाकरण किया था? टीका टीकाकारों ने बहुत सारे टीकाकार हैं जो कि मनुस्मृति पर भाष्य लिखा था। इतनी बात याद रखेंगे। इसके बाद अपरार्क, क्या नाम है? अपरार्क एवं विज्ञानेश्वर आदि ने याज्ञवल्क्य स्मृति पर भाष्य लिखा था। यह बात भी याद रखेंगे, जो कि बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपसे। देखिए, जो यह हमारी वैदिक सभ्यता है, यह छब्बीस सौ से लेकर छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर ईसा पूर्व से लेकर पाँच सॉरी छह सौ छह सौ ईसा पूर्व तक चला था। इस बात को याद रखेंगे। पच्चीस सौ पच्चीस सॉरी पच्चीस सौ से लेकर सॉरी पच्चीस सौ से लेकर छह सौ ईसा पूर्व तक चला था। लेकिन पच्चीस सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व के बीच में हम कहते हैं यह क्या था? ऋग्वैदिक काल था। और एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छह सौ ईसा पूर्व के बीच को हम क्या कहते हैं? उत्तर वैदिक काल कहते हैं। इस बात को याद रखेंगे।
अगला प्रश्न, सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम है। भैया जाहिर सी बात है, सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता है, अथर्ववेद। क्या है भाई? सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम है। कौन सा उद्गम है भारतीय आयुर्वेद का? और भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम कौन सा वेद है? तो बता देंगे भाई अथर्ववेद है। याद रखेंगे अथर्ववेद वही जादू टोना वाले को कहते हैं, यानी कि सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम जो है अथर्ववेद है। अथर्ववेद से जादू टोना, भूत प्रेत एवं चिकित्सा आदि के विषय में विस्तृत रूप से जानकारी मिलती है। तो आप याद रखेंगे सबसे पुरानी क्या है? ऋग्वेद है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सभी लोग अपना स्कोर कार्ड जरूर बताएँगे लास्ट में। पूरा वैदिक काल में कितने भगवान आर्यों द्वारा पूजित थे? बताइए कितने भगवान को पूरा वैदिक काल में, पूरा वैदिक काल का मतलब कि ऋग वैदिक काल की बात कर रहा है। इसके बाद पूरा वैदिक के आफ्टर मतलब कि छह एक हजार से लेकर छह सौ बीस ईसा पूर्व वाला क्या आता है? ऋग उत्तर वैदिक काल आता है। तो इसे पूरा वैदिक काल की बात कर रहा है, यानी एक हजार से पहले का। तो बता देंगे इसमें तैंतीस तैंतीस भगवान को पूजा जाता था आर्यों द्वारा। पूरा वैदिक काल में तैंतीस भगवान आर्यों द्वारा पूजित थे, याद रखेंगे। ऋग्वैदिक काल के लोग प्राकृतिक की पूजा विभिन्न रूपों में करते थे, यानी कि ऋग्वैदिक को ही पूरा वैदिक काल कहते हैं, यहाँ से यह स्पष्ट होता है। उस समय के लोग मूर्ति की पूजा नहीं करते थे, इस बात की याद रखना। तो पूछा जाता है तो आप बता सकते हो उस समय के लोग मूर्ति की पूजा नहीं करते थे और न ही उस समय के कोई मंदिर के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ऋग्वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली देवता जो थे इंद्र थे। इनकी उपाधि पुरंदर थी। यह युद्ध एवं वर्षा के देवता भी कहे जाते थे। इनका उल्लेख 250 सूक्तों में हुआ है। यह बात भी याद रखें। उत्तर वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता प्रजापति थे। पूछा जाता है उत्तर वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे, तो प्रजापति को जाना जाता था। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। प्लीज आपसे रिक्वेस्ट, अपनी संख्या बढ़ा लीजिए, प्लीज प्लीज प्लीज, बहुत रिक्वेस्ट है आपसे, फटाफट शेयर कर दीजिए जिससे कि और हमारे भाई और हमारे शिक्षक और हमारे शिक्षिका मजबूत हो सकें और अपने लक्ष्य को पा सकें। ठीक है, बिल्कुल फ्री प्लेलिस्ट में आ जाइए, सारे के सारे टेस्ट कर जाइए। ये पांचवा टेस्ट है, इसके पहले चार हो चुका है। इसका PDF आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा भाई फ्री में, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला, इनमें से किसने सर्वप्रथम गोत्र शब्द कहा है? गोत्र मतलब कि समझते हैं, हर एक जात में एक गोत्र होता है और गोत्र गोत्र देखकर शादी होती है। शायद उसी गोत्र में शादी होती है जिस गोत्र के आदमी होते हैं, लेकिन अब क्या है, अब उस गोत्र को ना देखते हुए सिर्फ, क्योंकि सबका गोत्र गोत्र अलग होता है, आपके कास्ट में बहुत सारे गोत्र होंगे, तो आप अपने मम्मी पापा से पूछेंगे तो पता चलेगा। इस प्रकार से इन गोत्र वर्ड जो है इसका प्रयोग, इसका सर्वप्रथम एक तरह से शब्द का प्रयोग किसने किया था या फिर किस वेद में हुआ था, तो बताएंगे यह हुआ था भैया किस वेद में हुआ था गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, तो बता देंगे आ, मतलब किसने कहा था, किसने सर्वप्रथम गोत्र शब्द को कहा था, तो बता देंगे यह उल्लेख जो मिलता है यह हमें मिलता है अथर्ववेद द्वारा। यहाँ पर अथर्ववेद नहीं लिखा गया क्या? यहाँ पे अथर्ववेद होना चाहिए था, सामवेद नहीं। यहाँ पे अथर्ववेद लिखिएगा, अथर्ववेद, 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 अथर्ववेद में मिलता है, सामवेद इसमें सब आंसर गलत है, ठीक है। अथर्ववेद सर्वप्रथम गोत्र का उल्लेख किसमें मिलता है? अथर्ववेद में मिलता है, इस बात को याद रखेंगे।
वैदिक साहित्य में इनमें से कौन सा नहीं आता है? वैदिक साहित्य में कौन सा नहीं आता है? वेदांग नहीं आता है, सबको पता है, वेदांग नहीं आता वैदिक साहित्य में। वैदिक साहित्य में ब्राह्मण, आरण्यक एवं उपनिषद तो शामिल है, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद शामिल है, लेकिन इसमें वेदांग नहीं शामिल है, इस बात को याद रखेंगे। उपनिषद से दार्शनिक बातों के विषय में जानकारी मिलती है, जो उपनिषद हैं इससे दार्शनिक बातों की जानकारी यहाँ से मिलती है, जैसा कि आत्मा, परमात्मा आदि, इसके बारे में जानकारी मिलती है। भारत का आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते जो है वह उल्लेख कहाँ मिलता है उसका? मुंडको उपनिषद से लिया गया है, इस बात को याद रखेंगे, जो सारनाथ में स्थित है, आपको पता है बनारस के सारनाथ। इनमें से कौन से जानवर वैदिक लोगों द्वारा ज्ञात नहीं थे? कौन से जानवर वैदिक लोगों द्वारा ज्ञात नहीं थे? हमने पढ़ा था भैया सिंधु घाटी में घोड़ा नहीं ज्ञात था, लेकिन यहाँ पर याद रखेंगे हाथी वैदिक लोगों द्वारा ज्ञात नहीं था। याद रखेंगे जानवरों में हाथी वैदिक लोगों द्वारा ज्ञात नहीं थे। वैदिक काल के लोगों जानवरों में सबसे अधिक पवित्र गाय को मानते थे, गाय को पूजा जाता था, गाय को सबसे बड़ा धन माना जाता था। याद रखेंगे गाय के लिए वैदिक काल में अघन्या शब्द का यूज हुआ है। गाय के लिए कौन सा वर्ड यूज हुआ है? अघन्या। इस बात को आप याद रखेंगे, यहाँ से बहुत प्रश्न बनते हैं साथियों। सिंधु सभ्यता काल में जानवरों में सबसे महत्वपूर्ण कुबड़ वाला बैल माना जाता था सिंधु घाटी में, और इस समय गाय, याद रखेंगे मित्र, ठीक है, अघन्या कहा जाता था। अगला, मानव आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में गमन किस वैदिक साहित्य का विश्वास है? मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, इसको जितना स्टार लगा सकें, डबल ट्रिपल चपल सब स्टार लगा लीजिए इस पे, ठीक है भाई। सारा बताइए, सातवें का जो राइट आंसर होगा क्या होगा मित्र? इसमें हो जाएगा, इसमें उपनिषद, क्या होगा? उपनिषद होगा, यानी कि मानव आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में गमन किस वैदिक साहित्य में मिलता है? उपनिषद में मिलता है। मानव आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में गमन वैदिक साहित्य के उपनिषद का विश्वास है। उपनिषद, उपनिषद को वेदों का सार कहा जाता है। ब्रह्म विद्या से संबंधित होने के कारण इसे ब्रह्म संहिता के नाम से भी जाना जाता है। किसको? उपनिषद को। वैदिक संहिता का अंतिम भाग होने के कारण इसे वेदांत भी कहा जाता है। इस बात को भी याद रखेंगे। यम नचिकेता, आपने सुना होगा, यम नचिकेता संवाद का वर्णन कठोर उपनिषद में मिलता है। याद रखेंगे, बृहदारण्य उपनिषद सबसे बड़ा उपनिषद है, तो वही मुंडका उपनिषद सबसे छोटा उपनिषद है। तो याद रखेंगे बृहदारण्य मतलब बृहद सबसे बड़ा उपनिषद, मुंडका उपनिषद सबसे छोटा उपनिषद, इस बात को याद रखेंगे। अगला, इनमें से कौन से कार्य ने सर्वप्रथम नृपत्व के उद्गम के लिए एक उपव्याख्यान के रूप में कार्य किया है? साथियों हम क्रम से चलेंगे, बिल्कुल मॉडर्न हिस्ट्री तक चलेंगे, ये प्राचीन हिस्ट्री से स्टार्ट किए हैं ना, मॉडर्न हिस्ट्री तक चलेंगे इसी तरह। बस आप लोग लास्ट तक बने रहिए और डेली सेशन को फॉलो करिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? ऐतरेय ब्राह्मण होगा। ऐतरेय ब्राह्मण याद रखेंगे, सर्वप्रथम ऐतरेय ब्राह्मण में नेतृत्व के उद्गम के लिए एक उपव्याख्यान के रूप में कार्य किया है। सर्वप्रथम ऐतरेय ब्राह्मण से राजा की उत्पत्ति के सिद्धांत के बारे में पता चलता है। राष्ट्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख भी उत्तर, उत्तर वैदिक काल में हुआ था। राज, सॉरी राष्ट्र, राज या फिर राष्ट्र कह लीजिए।
राष्ट्र और राज्य दोनों का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ मिलता है? हमें उत्तर वैदिक काल में मिलता है। याद रखेंगे मित्र, यानी कि 1000 से 600 के ईस्वी के बीच में, ईसा पूर्व के बीच में, जो प्रांत का सूचक था, प्रांत यानी कि हम लोग कहते थे ना आज प्रांत है, राज्य है, ऐसे, तो प्रांत का सूचक था। भारतीय गणित का उद्गम पाया जा सकता है। भारतीय गणित का उद्गम किसमें पाया जाता है? यह सबका गलत होगा, सौ परसेंट सबका गलत होगा। इसका राइट आंसर होगा सूल, सुलभ सूत्र, सुलभ सूत्र। देखिए सूत्र आ रहा है ना, इससे याद रखेंगे गणित, यह बिल्कुल मिलता जुलता है, इस तरह कोई ट्रिक बना लेंगे। भारतीय गणित का उद्गम पाया जाता है कहाँ पर भाई? सुलभ सूत्र में, कल्प से पता चलता है। सुलभ सूत्र में कल्प से पता चलता है कि वैदिक कर्मकांड को किस प्रकार संपन्न किया जाता है। तो कल्प चार प्रकार के होते हैं, स्रोत सूत्र और गृह सूत्र और धर्म सूत्र और एक सुलभ सूत्र। जो सुलभ सूत्र है इसमें ही ज्यामिति गणित के बारे में पता चलता है। और जो पहला वाला है स्रोत सूत्र, इसमें किससे संबंधित है भाई? इसमें विधि विधानों से संबंधित है, जो यज्ञ है इससे संबंधित। और गृह सूत्र में क्या पता है? जाहिर सी बात है गृहस्थ आश्रम के बारे में संबंधित होगा। धर्म सूत्र में किसका उल्लेख है? तो बता देंगे राजा एवं प्रजा, उसके प्रजातंत्र के बारे में व्यवस्था किया गया है। इतनी बातें याद रखेंगे। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन सा ब्राह्मण आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य देता है? आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य किसने देता, कौन देता है भाई? ऐतरेय ब्राह्मण। याद रखेंगे ऐतरेय ब्राह्मण जो है, ऐतरेय ब्राह्मण आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य देता है। ऐतरेय ब्राह्मण आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य देता है, साक्ष्य देता है। शतपथ ब्राह्मण सबसे प्राचीन ब्राह्मण है, इस बात को याद रखना। जो शतपथ ब्राह्मण है सबसे प्राचीन ब्राह्मण है, अगर पूछा जाता है सबसे प्राचीन ब्राह्मण कौन सा है तो शतपथ। शतपथ मतलब सौ साल पहले, इस तरह से याद कर लो, ठीक है भाई। शतपथ ब्राह्मण सबसे प्राचीन ब्राह्मण है। इसमें महिला की पुरुष का अर्धांगिनी बताया गया है। तो पूछा जा सकता है महिला के, महिला को पुरुष का अर्धांगिनी किस ब्राह्मण में बताया गया है? तो बता देंगे सबसे पुराना ब्राह्मण जो है शतपथ ब्राह्मण, जो सौ साल पुराना था, सौ साल नहीं है मतलब इस तरह याद करने का ट्रिक है। शतपथ मतलब सौ, सत है शत प्रतिशत, शत प्रतिशत मतलब सौ प्रतिशत, इस प्रकार से याद रखेंगे। जो सौ साल पुराना है वही सबसे ज्यादा पुराना। तो शतपथ ब्राह्मण में हमें क्या मिलता है? महिला को एक तरह से अर्धांगिनी बताया गया है पुरुष का। इस बात को याद रखेंगे, जो कि सबसे पुराना ब्राह्मण है। ऐतरेय ब्राह्मण में क्या मिलता है? आंध्रों के बारे में जानकारी मिलती है। अगला चलिए, किस वैदिक सभ्यता में भारतीय संगीत का जिक्र किया गया? भाई ये तो सबको बच्चे बच्चे को पता है, आपको भी पता होगा, फटाफट टिक मारिए मित्रों। किसमें वैदिक सभ्यता के भारतीय संगीत के बारे में पता है? तो ये तो सबको पता है भाई। इसका राइट आंसर सामवेद होगा। सामवेद में दोस्तों संहिता में, सामवेद संहिता में भारतीय संगीत के बारे में उल्लेख है। सामवेद में पंद्रह सौ उनचास, पंद्रह सौ उनचास ऋचाएं हैं, जिसमें पचहत्तर को छोड़कर शेष सभी ऋग्वेद से लिया गया है। याद रखेंगे पंद्रह सौ उनचास ऋचाएं हैं सामवेद में, और केवल पचहत्तर को इसमें पचहत्तर केवल नए हैं, पचहत्तर को छोड़ दिया जाए तो सारे के सारे किससे लिए गए हैं? ऋग्वेद से ही लिए गए हैं। इस बात को याद रखेंगे जहां से प्रश्न बनेंगे। भाई सारे प्रश्न ऐसे ही आते हैं एग्जाम में, बस आप लोग डेली फॉलो करते रहिए। किस ऋग्वेद संहिता या मंडल ने पहली बार शूद्र को परिचय कराया? तो किसने या फिर किस मंडल ने सबसे पहले शूद्र का परिचय कराया? फिर शूद्र का परिचय किसमें मिलता है? तो दसवां मंडल, याद रखेंगे दसवें मंडल में शूद्र का परिचय मिलता है। दसवां ऋग्वेद संहिता या मंडल में पहली बार शूद्र का परिचय हुआ। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है, यानी कि दसवें मंडल में केवल शूद्र का ही नहीं, चारों वर्ण। अगर पूछा जाता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र, सभी का उल्लेख किस मंडल में मिलता है, तो दसवां मंडल याद रखेंगे। चलिए, ऋग्वेद का दसवां मंडल। इनमें से किसमें प्रसिद्ध गायत्री मंत्र सूर्य देवी गायत्री को संबोधित है? तो भैया ये तो सभी को पता है, और अगर थोड़ा सा भी पढ़े होंगे वैदिक सभ्यता तो सभी बता देंगे वैदिक, सॉरी, ऋग संहिता, ऋग्वैदिक संहिता, ऋग्वेद संहिता, ऋग्वेद संहिता में प्रसिद्ध गायत्री मंत्र सूर्य देवता गायत्री को संबोधित है। गायत्री जी की पूजा बहुत ज्यादा होती थी वहां पर, सूर्यदेव को भी पूजा बहुत ज्यादा होता था। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का भी उल्लेख है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में हमने बताया शूद्र, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य की जानकारी मिलती है, वर्णों की चर्चा होती है, ठीक है ना। पहले क्या होते थे ऋग्वेद में जो वर्ण हुआ करते थे, जो मतलब जातियां हुआ करती थी, वह हमारे एक तरह से जो धंधा आप कर रहे हो, जो कार्य कर रहे हैं आप, उसके आधार पर डिसाइड होता था। अगर आप फार्चून का दुकान खोले हैं तो आप हो गए बनिया, अगर आप क्षत्रिय हैं, तलवार ले लिए हैं तो आप हो जाएंगे क्षत्रिय, चाहे वह कोई वैश्य ही अगर तलवार लिया हो तो उसको क्षत्रिय नाम दे दिया जाता था। लेकिन बाद में जब हम आगे उत्तर वैदिक काल में, तो उत्तर वैदिक काल में जो जाति प्रथा थी यह प्रचलित हो गई। यह कार्यों के आधार पर नहीं था, एक तरह से जातिगत आधार पर हो गया था। इस बात को याद रखेंगे। जो ऋग्वेद है इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। अगला चलते हैं। अब यह ध्यान देंगे सभी सब बच्चे, इसमें क्या है ऋग्वैदिक, देखिए ऋग्वेद का उपवेद क्या है, आयुर्वेद है, पूछा जाता है। ऋग्वेद का उपवेद क्या है, आयुर्वेद है, याद रखेंगे। अगर पूछा जाता है यजुर्वेद का उपवेद क्या है, धनुर्वेद है। सामवेद का ऊपर उपवेद गंधर्ववेद है। अथर्ववेद का उपवेद शिल्पवेद है। इसको लिख लीजिएगा, ऋग्वेद का आयुर्वेद, यजुर्वेद का धनुर्वेद, सामवेद का गंधर्ववेद और आयुर अर्थवेद का शिल्पवेद। यह है इसके उपवेद जो पूछा जाता है एग्जाम में। वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भास्कर सायन निम्न में से किस एक काल में सक्रिय थे? किस एक काल में सक्रिय थे? तो चौदह का जो राइट आंसर है बता देंगे विजयनगर राज्य काल में ये सक्रिय थे मित्रों, जो आपसे पूछा जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत के राज्य चिन्ह के फलक के नीचे देवनागरी लिपि में अंकित सत्यमेव जयते किस ग्रंथ में लिखा गया है? है ना, तो बता देंगे ये किस ग्रंथ में लिखा गया है, बताएंगे मुंडक उपनिषद में लिखा गया है। मित्र राज संहिता, एक तरह से राज तरंगिणी, ये सब आपने पढ़ा होगा, है ना। जय संहिता के नाम से हम महाभारत को जानते हैं। क्यों महाभारत को जय संहिता के नाम से जानते हैं? क्योंकि उस समय जय संहिता एक छोटा सा वर्ड से मिलकर बना था, मतलब लगभग आठ हजार ही वर्ड थे उसमें, तब जाके इसे जय संहिता कहा जाता था। लेकिन अब इसमें लाखों वर्ड हैं, लगभग लाख प्लस वर्ड हो गए हैं, एक लाख प्लस वर्ड हो गए हैं, इस वजह से इसे महाभारत कहा जाता है। ठीक है, जब महाभारत को ही जब उसमें वर्डों की संख्या कम थी तो उसे जय संहिता के नाम से जाना जाता था, लेकिन जब उसमें वर्डों की संख्या बढ़ गया तो उसे महाभारत के नाम से जाना गया। इस बात को याद रखेंगे, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, सांख्य दर्शन सबसे प्राचीन दर्शन है। इस दर्शन के प्रतिपादक कपिल मुनि थे। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट डालकर लिख लीजिएगा, यह आपके लिए नोट डाउन करने वाला है। तो सांख्य दर्शन सबसे प्राचीन दर्शन है, इस दर्शन के प्रतिपादक कपिल मुनि जी थे।
वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कणाद या उलुक मुनि थे। इस बात को याद रखना, वैशेषिक दर्शन मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम मुनि थे। पूछा जाता है गौतम मुनि किस दर्शन के प्रतिपादक थे, तो न्याय, गौतम मुनि, मुनि हमेशा न्याय करते हैं, इस तरह याद कर लेना भैया। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे भाई? दर्शन, मतलब ये सांख्य दर्शन सबसे प्राचीन दर्शन था, इस दर्शन के प्रतिपादक कपिल मुनि थे। कपिल मुनि किसके थे? दर्शन के थे, याद रखना है। और योग दर्शन के पतंजलि, योग बाबा पतंजलि के नाम से याद कर लेंगे भाई। मीमांसा के तहत सर्वप्रथम कर्म के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। कर्म के सिद्धांत का प्रतिपादन सबसे पहले कब किया गया था? तो मीमांसा के तहत किया गया था। आगे ये तो पंद्रह क्वेश्चन हुए, पंद्रह के साथ हमने बहुत सारा चीजें आपको बताया, लेकिन अभी हमने इसमें तीस प्रश्न करना है, तो यानी कि कल भी बीस प्रश्न इसमें हम ऐड करेंगे इस वैदिक सभ्यता में। बीस और पंद्रह से मतलब कि आप लगभग डेढ़ दो सौ प्रश्न कलेक्ट करोगे। यहाँ से प्रश्न हमेशा बनेंगे आपके एग्जाम में। प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, इसका प्लेलिस्ट में मतलब इसका हम टेलीग्राम पे डाल देंगे पूरा का पूरा PDF, पिछला वाला भी PDF है, आप लोग दिन भर के सारे क्लासेस देखिए और इस क्लास को बिल्कुल ना छोड़िए और इसको शेयर करिए, जिससे कि आपके भाई बहन भी यहाँ पर आकर पढ़ सके और अपने साठ नंबर को, बिल्कुल साठ नंबर बिल्कुल मुफ्त मिलेगा उनको, मुफ्त में, समझ रहे हैं ना, उसको यह ज्वाइन कर सकें। धन्यवाद।